हे गाई स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पर आज हम लेकर आए हैं टॉप 10 न्यू जनरेशन मोडिफाइड महिंद्रा थार मुझे बहुत एकसाइटमेंट हो ये वीडियो शुरू करने से पहले क्योंकि ये मोडिफाइड थार कुछ अलगी लेवल पर है बॉस आप भी मेरी तरह हर मोडल में जरूर शौक होंगे तो लेट्स टाइब इंटु इट और हां मैंने अपने उपिनियन से इन मोडिफाइड थार्ज की रैंकिंग की है आपको जो मर्ल अच्छा लगे उसके हिसाब से आप रैंकिंग कर सकते हैं और हमें भी कमेंट में बता सकते हैं तो लेट्स स्टार्ट दी वीडियो नमबर टैन पे है हमारी दा अर्बन जीव इसे मोडिफाइड किया है क्लासिक सर्विस पॉइंट ने देखते ही पता चल रहा है कि ये मोडिफाइड होकर कितनी सोलिड और जैनून लग रही है कितनी सोलिड और्ञग कितनी से असे ये इसे दो judief पर बबखी कितनी सर्विस कितनी सोलिड देशrays तो कितनी ुप्तवर मोडिएड़ प्यां आएड़ कितनी समी इसे व्कमkon citizens तो ये थी हमारी दा अर्बन जीप आपको ये मोडिफाइट थार कैसे लगी लेट मी नो इन दी कमेंट सेक्शन नमपर नाइन पर हमारी रेट जीप जिसे मोडिफाइट किया है कार क्राफ्ट सुडियो ने आप जब पहली बारे से देखते हैं तो आपको ये जीप रेंगलर लगती है लेकिन ये मुझे जीप रेंगलर से भी अच्छी लग रही है सीरिसली एनिवेस गाइस आप इस थार क की फिनिशिंग चैक करो हैड लाइट्स ग्रिल्स वग्यारा सब भी परफेक्ट प्लेजड है नमबर एट पे है हमारी एंग्री मेन अब आप सोच रहे होंगे एंग्री मेन तो भाई इन गाडियों के नाम नहीं थे तो मैंने इनके स्टाइल के अकोडिंग उनका नाम करन कर दिया आपको जो नाम अच्छा लगे आप वो रख सकते हैं और हमें भी कमेंट्स में बता सक हैं एनिवेस इसे मोडिफाइट किया है आटो क्राफ्ट इंडिया ने और क्या ही मोडिफाइट किया है भाई मान गए वैस आपने एक चीज तो नोटिस की होगी कि यह थार कितनी ज्यादा अग्रेसिव लुकते रही है और भाई जड़ा इसका इंटीर तो चेक करो क्या ही मोडिफाइट किया है भाई सच में माइड ब्लॉई है नमबर सैवन पे है हमारी वोईजर 2.0 जिसे मोडिफाइट किया है हाउस आफ पॉलिश ने इन्होंने थार को कितनी क्लासिक और क्लीन लुक दी है वाउ मुझे इसमें स्टीकर्स, LED लाइट्स और इसकी फिनिशिंग बहुत पसंद आई भाई सच में आपको क्या चीज अची लगी लेट मी नो इन दी कमेंट सेक्शन आप देख सकते हैं कि ये कनवर्टेबल है लेकिन ये सब काम मैनूली करने पड़ते हैं नमपर सिक्स पे हमारी रेड ढंक जिसे बिम्परा 4x4 ने मोडिफाई किया है और क्या ही मोडिफाई किया है भाई लिटरली एक एक चीज खातरनाक है भाई इसकी ओफ रोडिंग असेसरी और ग्रिलिंग वगारा गाड़ी को पूरा अग्रेसिव बना रही है आप इसे कौन से नमपर पर रखना चाहते हैं कमेंट्स में जरूर पताईए नमपर फाइब पे हमारी वाइट ब्यूटी जिसे मोडिफाई किया है दे रैप टीम ने और मुझे लगता है कि मैंने ये नाम बिल्कुल से लिट पताईए सही रखा है क्योंकि थार की ये लुक बहुत ही ब्यूटीफुल है और ये हैं इसके बिफोर और आफ्टर रिजर्ट्स आप देखी जगते हैं कि जमीना आस्मान का फर्क पड़ रहा है मेरा कहना गलत नहीं होगा लेकिन ये मास्ट रुपीज है मोस्ट ब्यूटीफुल एस्योवी और इसकी वाइट ग्लोव सी लुक बहुत ही प्रीमिम फीलिंग दे रहे है भाई मेंबर फॉर पर हमारी बैट एस्योवी इसे मोडिफाई किया है बेंबरा फॉर बाई फॉर ने अब मैंने इसका नाम रखा है बैट एस्योवी क्योंकि मुझे बैट मैं की फिलिंग दे रही है एनिवेज इसकी अग्रेसिव लुक और मैट फिनिशिंग तो चेकेजिए साफ साफ दिख रहा है कि गाड़ी पर बहुत मिनत लगी है इसका एकस्टिरियर ही नहीं इसका इंटिरियर भी बहुत प्रीमिमिम इसकी असेसरीज और हैवी ड्यूटी लूप ने मुझे बहुत इंफ्लेंस किया है आपको यह कैसे लगी लेट मी नो इन दी किमेंट सेक्शन नमबर तीन पे हमारी येलो बीस्ट इसे मोडिफाई किया है क्लासिक सर्विस पॉइंट ने और गैस ये मेरी परसनली फेवरेट है कहते हैं ना कि अच्छी चीजों की हम कभी तारीफ ने कर पाते बस यही केस मेरा है मेरी लिस्ट में ये पहले नमबर पर है तो बी ओनस्ट अगर मुझे कभी मोका मिले तो मैं तो भाई इसे ही स्लेक्ट करूँगा नमबर दो पर है हमारी वाइट वैगन जिसे मोडिफाई किया है सिकंद कार वर्ल्ड ने और इसे ऐसे मोडिफाई किया गया है कि यह आपको पहली नजर में जी वैगन ही लगे और भाई लग भी रही है इसे फुली वाइट कलर में त्यार किया गया है कहीं भी आपको कोई दूसरा कलर देखने को नहीं मिलेगा सवाए इसके इंटीरियर से और इसका इंटीरियर भाई यह किसी अलग ही लेवल पर है बॉस बड़े बड़े कार लावर्स और तो गाइस यह थी नंबर दो अब बारी है नंबर वन की सीरिसली यह एक मास्टर पीस होने वला है तो नंबर वन पर है हमारी स्टील ब्लैक इसे भी मोडिफाई किया है क्लासिक सर्विस पॉइंट ने हमारी लिस्ट में से तीन SUV को इन्होंने ही मोडिफाई किया है और भाई क्या काम है इनका मतलब आप इसे देखिए इन्होंने अपनी सारी क्रेटिविटी इसमें डाल दी इसकी राउंड शेप हैडलाइट्स, सेक्सी ग्रिल्स, हैवी असेसरीज, अवरिफिंग इस जस्ट परफेक्ट ये भी मेरी परसनल फेवरिट है बाकी गाडियों के मोडिफाई वर्जन में से मुझे इसकी बैक सबसे ज्याद अच्छी लगी कितनी अग्रेसिव लुक है तो आज के लिए बस इतना ही गाईस, मुझे यकीन है कि आपको ये मोडिफाई थार्स जरूर अच्छी लगी होगी और कौन सी थार आपको सबसे ज्यादा अच्छी लगी और उसकी रैंकिंग आपके हिसाब से क्या होनी चाहिए थी हमें कमेंट्स में जरूर बताना, हम आ करल में आपके होगीज दाखके होगी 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 है